Madhubala ma'am नमस्कार। अ, आपने इतना अच्छा सिखाया इस क्लास में हमें कि इस क्लास में इतना अपनापन का एहसास हुआ कि न्यूमरोलॉजी सीखते सीखते आप हमारे लिए बहुत खास हो गए। अनूठे रूप से आपने हमें बहुत सरल, सादे एवं धैर्य के साथ पढ़ाया, क्योंकि कई बार ऐसा होता था कि एक एक प्रश्न आपको हम बार बार अलग तरीके से पूछते थे, अलग क्योंकि सबके अलग अलग प्रॉब्लम्स होते होंगे, तो वही नंबर एक नंबर आठ का प्रॉब्लम आ रहा है, डीसी वन है तो आठ का करे नहीं करे, ऐसी बातें। तो आपने हर बार पूरी शांति के साथ और धैर्य के साथ बारीकी से हमको हर चीज़ समझाने की कोशिश की है और हमें समझाया भी है, और वो बातें सब हमारे दिमाग में बहुत अच्छी तरह से फिट हो गई है। मैं तो इस फील्ड में मतलब मैंने सोचा भी नहीं था कभी मैं न्यूमरोलॉजी करूँगी, पर मेरी सिस्टर की वजह से उस दिन मैंने आपका पहला क्लास उसके बराबर बैठी थी, पर ऐसे ध्यान लगा के भी नहीं सुना था, पर साथ में बैठी थी तो सुन रही थी थोड़ा बहुत कुछ। और आपका सिखाना मुझे इतना अच्छा लगा कि मैंने इमीडिएटली क्लास ख़त्म होते ही सिस्टर ने बोला पढ़ना चाहोगे क्या आप, तो मैंने बोला हाँ पढ़ूंगी मैं, और मैंने इनरोल कर लिया। और मतलब न्यूमरोलॉजी क्या होती है मुझे तब तक बिल्कुल भी मालूम नहीं था, पर आपने इसको जिस मेहनत से, जिस लगन से हमको पढ़ाया है, उसी लगन और मेहनत करके मैं इसमें प्रगति करना चाहूँगी। I hope कि आप हमें मार्गदर्शन भी करती रहेंगी। और किसी ने अगर मुझे पूछा आगे जाके भी कि आपने किसके पास सीखा है, तो मैं ज़रूर आपका नाम बोलूँगी कि प्लीज़ आप मधुबाला चावला जी के पास ही न्यूमरोलॉजी सीखिए, क्योंकि वो अपने पास खुद का कुछ नहीं रखती है, वो सब कुछ हमें देने की कोशिश करती है जो उनके पास है। ये आपका जो स्वभाव है ये मुझे बहुत बहुत भा गया, और आपको बहुत बहुत आशीर्वाद, ढेर सारे आशीर्वाद। आप हमारे गुरु हैं, फिर भी मेरी बेटी जैसे हो, इसलिए आपको बहुत बहुत आशीर्वाद, आशीर्वाद के साथ गुरु है इसलिए प्रणाम। Thank you ma'am, thank you so much.